दोस्तों, इस वीडियो में हम पूछेंगे जीके का पांच बड़े ही मज़ेदार सवाल जो आपको हर बीमारी मिटाने में मदद करेगी। तो अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत और जल्दी कर लीजिए अच्छा जानकारी के लिए। सवाल नंबर एक, शरीर में गर्मी रहती हो जिनको, उनको खाना के साथ में क्या खाना चाहिए ठंडा शरीर हरदम रहने के लिए? दोस्तों, इसका सही आंसर है हरा मिर्चा और प्याज के साथ खाना खाना चाहिए, उससे शरीर एकदम शीतल और ठंडा रहता है। इसीलिए खाना के साथ हरा मिर्च और प्याज जरूर खाएं, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा जरूर खाएं। सवाल नंबर दो, अंगूर खाने से कौन बीमारी नहीं होती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, gkhalchal को जरूर कीजिएगा। दोस्तों, इसका सही आंसर है कैंसर नहीं होता है आंतों में अंगूर खाने से। जो लोग अंगूर का सेवन करते हैं उनको आंतों में कैंसर की बीमारी नहीं होती है और जिनको हो भी गया है उनको बड़े ही आसानी से किशमिश या अंगूर खाने से छूट जाती है। सवाल नंबर तीन, बार बार पेशाब क्यों लगता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों, इसका सही आंसर है ज़्यादा ठंडा सामान खाने से बार बार पेशाब लगती है और काम धंधा जो लोग नहीं करते हैं उन लोगों को भी बार बार पेशाब आने की संभावना बना रहता है या शुगर वाले को भी होती है। सवाल नंबर चार, घुटनों में गठिया की बीमारी क्यों पकड़ता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों, इसका सही आंसर है ज़्यादा ठंडा सामान खाने से घुटनों में गठिया की बीमारी पकड़ लेता है। उस समय हम लोगों को चलना फिरना उठना बैठना सब मुश्किल हो जाता है, इसीलिए ठंडा सामान ज़्यादा ना खाएं। सवाल नंबर पाँच, पालक का साग खाने से क्या फ़ायदा मिलती है शरीर में? दोस्तों अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमेशा अच्छा जानकारी पाने के लिए। दोस्तों, इसका सही आंसर है आंतों की पूरी मजबूती रहती है और आंतों की गंदगी साफ होती है और खून जो है नया बनता है क्योंकि उसमें विटामिन लोहा भरपूर मात्रा में मिलती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त तुरंत कीजिएगा।